Class-10th के Chapter-5 का जो Example_9 है, क्वेश्चन में हमसे यहाँ पर बोला गया है the sum of 1000 rupees is invested at 8% simple interest per year. 1000 रुपये जो है वो इन्वेस्ट करे जाते हैं 8% के सिंपल इंटरेस्ट पर, ठीक है। Calculate the interest at the end of each year. तो हमें इंटरेस्ट को कैलकुलेट करना है हर साल के लास्ट में, हर साल के लास्ट में इंटरेस्ट कितना मिलेगा वो चीज़ हमें यहाँ पर कैलकुलेट करनी है। आगे हमसे बोला गया है do, do these interest form an A.P, क्या ये जो इंटरेस्ट मिलेगा ह-, हर साल 1000 रुपये पे 8% का, क्या वो एक A.P बनाता है? इफ़ सो, अगर ऐसा है, find the interest at the end of 30 years making use of this concept. अगर ऐसा है कि ये A.P बना रहा है तो हमें 30 साल के लास्ट में जो, जो इंटरेस्ट मिलेगा उसको जो है हमें फाइंड करना है इस A.P का कॉन्सेप्ट यूज़ करके, ठीक है। बोला गया है यूज़ ऑफ दिस फैक्ट, ठीक है। तो अब देखिए सबसे पहली बात आती है, दो तरीके के इंटरेस्ट होते हैं, एक तो होता है सिंपल इंटरेस्ट और एक होता है कंपाउंड इंटरेस्ट, ठीक है। सिंपल इंटरेस्ट अगर हम निकालते हैं, मतलब एक तरीके से सिंपल इंटरेस्ट को हम इस तरीके से कह सकते हैं। देखिए पहले मैं थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर कर देता हूँ सिंपल इंटरेस्ट के बारे में। मान लीजिए 1000 रुपये हमने कहीं पर इन्वेस्ट करे, किसी को दिए, किसी कंपनी में लगाए कहीं पर भी, और वो जो है वो 8% का सिंपल इंटरेस्ट हमें देता है उन 1000 रुपये पर साल के लास्ट में। तो ज-, अगर मान लीजिए वो एक हज़ार, एक साल में ही जो है हमारे पैसे 1000 रुपये हमें लौटाएगा सिंपल इंटरेस्ट के साथ, तो 1000 रुपये तो ये लौटाएगा ही, ठीक है, जो हमने उसको दिए थे। दूसरा जो 8% जो है इस पर जो, अ, इंटरेस्ट लगा है वो भी इनमें मिलाकर ही हमें लौटाएगा। तो 1000 रुपये का 8% हो जाता है 80 रुपये, ठीक है। तो 80 रुपये इनको जोड़ के, यानी कि जब वो एक साल बाद हमें पैसे देगा तो 1080 रुपये हमें लौटाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से जो है क्या होता है, सिंपल इंटरेस्ट जो काम करता है वो उसी राशि पर लगता है जो राशि इन्वेस्ट करी जाती है। बाकी ये को-, कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट का कॉन्सेप्ट थोड़ा लंबा है, बाकी फ़िलहाल जो है हम इस क्वेश्चन में हैं तो सिंपल इंटरेस्ट, अ, के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो अब हम, हमसे ये बोला गया है कि हर साल जब 8% का 1000 रुपये पर इंटरेस्ट लगता है तो 30 साल बाद जो है, 30 साल के लास्ट में जो है इंटरेस्ट कितना हो जाएगा, A.P के फैक्ट से जो है हमें ये बताना है। तो सबसे पहली बात यह भी आ जाती है कि हमें सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला मालूम होना चाहिए। देखिए सिंपल इंटरेस्ट का जो फॉर्मूला होता है वो होता है P into R into T और अपॉन में 100। P क्या होता है, जो यहाँ पर जो राशि होती है, ठीक है, जो पैसे लगाए गए हैं, ठीक है। आर होता है जो परसेंटेज होती है, और टाइम होता है, टी होता है टाइम, जितने साल की का हमें सिंपल इंटरेस्ट निकालना है, ठीक है। तो अब अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो देखिए सबसे पहले अगर मैं फ-, पहले साल के लिए बात करता हूँ इंटरेस्ट के लिए, तो हम यहाँ पे लिखेंगे The interest at the end of first year, मतलब एक साल के लास्ट में जो है कितना इंटरेस्ट मिलेगा, तो उसको निकालने के लिए हम फॉर्मूला लगाएंगे P into R into T और अपॉन में कितना हंड्रेड। अब P कितना है हमारे पास, ये प्रिंसिपल वैल्यू जो है ए वन थाउजेंड, ठीक है। तो one thousand multiply R, R का मतलब रेट कितना है, है ना, किस किस रेट पे जो है ये दिया गया है, तो ये एट, एट परसेंट पर टी कितना है, एक ही साल था, एक लास्ट के, एक साल के लास्ट में निकालना है, अपॉन में कितना आ गया हंड्रेड। तो दो ज़ीरो से दो ज़ीरो ख़त्म कर देंगे, तो नीचे अपॉन में वन बचता है, तो अपॉन के वन को हटा देते हैं, एट वन ज़ा एट, और एट की जब हम टेन से करेंगे तो कितना आ जाएगा एट्टी रुपीज़। तो एक साल के लास्ट में जो, जो इंटरेस्ट मिलेगा वो कितना होगा, अस्सी रुपये होगा, ठीक है। अब जो है जो सेकेंड ईयर होगा, अगर दो साल के बाद इंटरेस्ट निकालना है इसी पर, तो दो साल के लिए कितना इंटरेस्ट लगेगा, तो उसके लिए भी P into R into T और अपॉन में कितना आ जाएगा हंड्रेड। अब P तो कितना है हमारे पास, P था हमारे पास वन थाउजेंड रुपीज़ ही, और सॉरी वन थाउजेंड, और R कितना था, R था हमारे पास वन थाउजेंड इंटू are जो है, आर हमारा एट ही है, और मल्टीप्लाई जो टी है, टी अब हमारे पास दो साल के लिए है, ठीक है। अगर दो साल का compound interest, sorry simple interest अगर हमें निकालना है तो यहाँ पर अब टी कितना है, टाइम कितना है, टू इयर्स, तो अपॉन में कितना लग जाएगा हंड्रेड। बस यहाँ पर जो है ना ईयर के नंबर बदल जाएंगे, बाकी सेम ऐसे रहना है। तो हमने इसको काटा, तो जब हमने इसको आगे इसको लेकर के चलेंगे, आठ दूनी सोलह, सोलह की दस से करेंगे तो एक सौ साठ रुपये आ जाएंगे, ठीक है। तो दो साल में जो है एक सौ साठ रुपये लगे, रुपीज़ हो जाएगा इंटरेस्ट, और एक साल में अस्सी रुपये हो जाएगा। इसी तरीके से तीसरे साल में देख लेते हैं। तो अब जो है the interest at the end of third year, तीसरे साल के लास्ट में जो वो हो जाएगा इंटरेस्ट, वो कितना हो जाएगा, P into R into T और अपॉन में हंड्रेड। तो यहाँ पर हम देखेंगे ये वन थाउजेंड ही था, मल्टीप्लाई आर एट परसेंट था, टी कितना था, अब तीन साल था, अपॉन में कितना आ जाएगा हंड्रेड। दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल हो जाएंगे, आठ तिया चौबीस, चौबीस की दस से करेंगे कितना आ जाएगा दो सौ चालीस रुपये, ठीक है। तो तीन साल में जो है इतना हो जाएगा। अब अगर हम देखते हैं इन तीनों के तीनों साल के जो अमाउंट है इंटरेस्ट के वो कितने हैं, पहले साल में आया था अस्सी रुपये, दूसरे साल में आया था कितना एक सौ साठ, और तीसरे साल में कितना आया था दो सौ चालीस। तो अब अगर हम इनमें देखते हैं तो इनमें सब में जो है एट्टी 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 रुपीज़ का जो है डिफरेंस आ रहा है। तो इसी तरीके से जो है ये इंटरेस्ट का चलता चला जाएगा और ये जो है आगे तक जब चलेगा तो तीस साल के लास्ट में अगर हम जो है इंटरेस्ट को देखें तो वो कितना आएगा, वो चीज़ हमें निकालनी है। तो अगर हम यहाँ पर देखते हैं जब इनमें डिफरेंस इक्वल चल रहा है तो ये A.P बना रहे हैं, है ना। तो अब यहाँ पर हम A.P के बेस पे जो है ये हम यहाँ पे सबसे पहली बात लिख देंगे। यहाँ क्वेश्चन में ये भी पूछा गया था, क्वेश्चन में ये भी पूछा गया था do do these interest form an A.P, क्या ये A.P बनाते हैं? तो हाँ, इनमें जब डिफरेंस इक्वल चल रहा है तो It is, लिख देंगे यहाँ पे it is A P, ये ये एक A.P बना रहे हैं, है ना। और जब ये A.P बना रहे हैं तो अब हम जो है A.P के बेस पे भी जो है तीस साल के लास्ट में इंटरेस्ट को फाइंड कर सकते हैं। कैसे, देखिए सबसे पहले हम यहाँ पे लिखेंगे ए, ए कितना है यहाँ पर, फर्स्ट टर्म जो होती है तो वो एट्टी रुपीज़ है, और डी की अगर हम बात करें तो वो भी कितना आ जाएगा, वन सिक्सटी में से एट्टी माइनस करेंगे, वन सिक्सटी में से एट्टी माइनस करेंगे तो डी भी कितना आ जाएगा, एट्टी, ठीक है। तो डी हमारे पास आ चुका है। अब इसी तरीके से देखें अगर हम, तो ये पहले साल का इंटरेस्ट यानी ए वन था, ये दूसरे साल का इंटरेस्ट यानी ए टू था, ये तीसरे साल का इंटरेस्ट यानी ए थ्री था। तो हमें क्या निकालना है, अब इसी कॉन्सेप्ट से अगर मान लीजिए हमें दस साल के लास्ट में इंटरेस्ट निकालना है तो हम ए टेन निकाल लेंगे, ठीक है। अगर हमें तीस साल के लास्ट में इंटरेस्ट निकालना है तो बस अब हम यहाँ पे क्या निकाल लेंगे, ए थर्टी निकाल लेंगे, ठीक है। तो ए थर्टी की वैल्यू अगर हम देखते हैं तो फॉर्मूला क्या होता है, A plus twenty nine D. तो ए कितना है हमारे पास एट्टी और प्लस में ट्वेंटी नाइन मल्टीप्लाई डी भी कितना था एट्टी। तो अब यहाँ पर एट्टी को आप ऐसे ही रख लो, प्लस में ट्वेंटी नाइन की एट्टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो तो आ ही जाएगा, आठ नम बहत्तर का दो कैरी, आठ नम बहत्तर का दो कैरी सात, आठ दूनी सोलह, सोलह और सात हो जाते हैं तेईस, ठीक है। इन दोनों को जब ऐड करेंगे तो ये कितना आ जाएगा चौबीस सौ, ठीक है। तो ये जो है इतने रुपए जो है अगर हम एक हज़ार रुपये को तीस साल के लिए सिंपल इंटरेस्ट पे दे देते हैं तो उससे हमें कितना इंटरेस्ट मिल जाएगा, चौबीस सौ रुपये मिलेगा। ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसके लास्ट में हम लिख देंगे कितना आया था, चौबीस सौ आया था, तो कितने हो जाएंगे चौबीस सौ रुपये, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे the interest at the end of thirty years, तीस साल के लास्ट में जो इंटरेस्ट हो जाएगा वो चौबीस सौ रुपये हो जाएगा। ये इसका आंसर आ जाएगा।